जैश्री कृष्णा राधी राधी आप सभी को कार्तिक के महीने की बहुत बहुत शुब काम नए कार्तिक का महीना शुरू हो गया है और आज से मैं आपको कार्तिक मास महतब्मिय और कार्तिक में सुनी जाने वाली कहानिया सुनाँगी रोज में आपको एक महात्रमी का अध्याय सुनाँगी और साथ ही साथ रोज की पांच कहानिया भी सुनाँगी तो चलिए सुनते हैं कार्थिक मास के पहले दिन थी कहानिया एक बार नेमिशारन्य तिर्थ में शिरी सुट जी ने 88,000 सनकादिक रिशियों से कहा कि अब मैं आपको कार्थिक मास की कथा विस्तार से सुनाता हूँ जिसका श्रवन करने से मनुशे के सभी पाप नश्ट हो जाते हैं और अंत समय में वैकुंत धाम की प्राप्ती होती है सुट जी ने कहा कि शिरी कृष्ण जी से अनुमती लेकर देवरिशी नारत जी के चले जाने की बाद देवी सत्यभामा परसन्न होकर भगवाय शिरी कृष्ण से बोली हे प्रभू मैं धन्य होई मेरा जनम सफल हो गया मुझ जैसी ते लोक के सुंदरी के जरगताता भी धन्य है जो आपकी सोले हजार इस्तिरियों के वीच में मैं आपकी परंप्यारी पत्नी बनी मैंने आपके साथ नारज जी को वह कलब प्रिक्ष आदि पुरुश्विधी पूर्वक दान में दिया परंतु वही कलब प्रिक्ष मेरे घर में लहराया करता है यह बात मृत्य लोक में किसी इस्तिरी को ग्यात नहीं है हे तिर लोकीनात मैं आपसे कुछ पूछने की इच्छा रखती हूँ आप मुझे करपा करके कार्तिक भातम्य की कता विस्तार से सुनाईए जिसको सुनने से मेरा हित हो सके और जिसको करने से कलब प्रियंत भी आप मुझसे विमुखना हो सुर्जी आगे बोले कि देवी सत्यभामा के ऐसे वचन सुनकर भगवान श्रीकृषन हसते हुए देवी सत्यभामा का हाथ पकड़कर और अपने सेवको को वही रुकने के लिए कहकर विलास युक्त अपनी पतनी को कलब प्रिक्ष के नीचे रे गए और फिर हंसकर बोले हे प्रिये 16000 रानियों में से तुम मुझे प्राणों के समान प्यारी हो तुमारे लिए मैंने इंद्र और देवताओं से विरोथ किया था हे कांते आप जो तुमने बात मुझसे पूछी है उसके बारे में सुनो एक दिन मैंने तुम्हारी इच्छा पूर्टी के लिए गरुड पर सवार होकर इंदर लोक में जाकर कलप प्रिक्ष मांगा इंदर के द्वारा मना किये जाने पर इंदर और गरुड में घोर संग्राम हुआ और गोलोक में भी गरुड जी ने गोह से युद्ध किया गरुड जी की चोज के चोट से उनकी कान और पूँच गट-कट कर गिरने लगे जिससे तीन वस्तों उत्पन्न हुई कान से तंबाकू, पूँच से गोभी और रक्त से महंदी बनी इन तीनों का परियोग करने वाले को मोक्ष नहीं मिलता तब गोह ने भी ग्रोधित होकर गरुड जी पर वार किया जिससे उनकी तीन पंख तूट कर गिरे पहले पंख से नीलकंट, दूसरे से मोर और तीसरे से चक्वा चक्वी उत्पन्न हुए हे प्रिये इन तीनों का दर्शन करने मातर से शुपफल की प्राप्ति होती है यह सुनकर तेवी सत्यमामा बोली हे प्रभू, करपा करकी मुझे मेरे पूर्व जनमों के विशह में बताईए मैंने पूर्व जनम में कौन-कौन से दान, बुरत या जप नहीं किये है मेरा स्वभाव कैसा था, मेरे जनम दाता कौन थे और मुझे वृत्यों लोक में जनम क्यों लेना पड़ा मैंने ऐसा कौन सा पुन्य करम किया था, जिससे कि मैं आपकी पतनी होई तब शिरी कृष्ण ने कहा हे प्रिये, अब मैं तुम्हारे द्वारा पूरु जनम में किये पुन्य करमों को विस्तार से कहता हूँ तुम ध्यान से सुनो पूरु समय में सत्युक के अंत में, मायापुरी में अत्री गोत में वेद वेतांत का ग्याता, देव शर्मा नाम का एक ब्राम्बन निवास करता था वे प्रति दिन अथितियों की सेवा करता, हवन करता और सूर्य भगवान की पूजा करता वे सूर्य के समान ही तेजस्वी था ब्रद्धावस्था में उसे गुणवती नाम की एक कन्या प्राप्थ हुई उस पुत्र हीन ब्राम्मन ने अपनी कन्या का विवाह अपने ही चंदर नामक एक खिश्य के साथ कर दिया वहे चंदर को अपने पुतर के समान ही मानता था और चंदर भी उसे पिता के सभाती ही समान देता था एक दिन वे दोनों कुश और समिथा नेने के लिए जंगल में गए जब वे हिमाले की तलहटी में भ्रवन कर रही थे तब वहां उन्हें एक राक्षश आता हुआ दिखाई दिया उस राक्षश को दीख कर भैक के कारण उनकी अंग शिथिल हो गए और वे वहां से भागने में भी ऐसमर्थ हो गए तब उस काल के समान राक्षश ने उन दोनों को मार डाला अब क्योंकि वे धर्मात्मा थे इसलिए मेरे पारशद उन्हें मेरे वैकुंट धाम में ले आए मेरे पास आकर उन दोनों ने आजीवन सुर्य भगवान की पूजा की थी इस कारण में उन दोनों पर अतिपरसन हुआ गनेश जी, शेव जी, सुर्य और देवी इन सब की पूजा करने वाले मनुश्य को स्वर्की प्राप्ती होती है मैं एक होता हुआ भी काल और कर्मों के भेद से पांच प्रकार का होता हूँ जैसे एक देवदत, पिता, ब्राता, आदिनावों से पुकारा जाता है जब वे दोनों विमान पर आरोड होकर, सुर्य के समान तेजस्वी, रूकवान और चंदन की माला धारन की हुए मेरे भवन में आए तब वे दिव्य भोगों को भोगने लगे यहाँ पर कार्तिक महतम्य का बहला अध्याय समात होता है अगले अध्याय की कथा हम कल सुनेंगे अब हम सुनेंगे कार्तिक महतम्य के साथ सुनी जाने वाली कार्तिक मास की कहानिया सबसे पहले सुनते हैं गनेश जी की कहानी एक बुडिया माई थी मिट्टी के गनेश जी की रोज पूजा करती रोज बनाती रोज गल जाते एक सीट का मकान बन रहा था तब वह वहाँ गई और कहने लगी कि मैं रोज गनेश जी की पूजा करती हूँ रोज बनाती हूँ रोज गल जाते हैं तुम मेरे लिए पत्थर के गनेश बना दो तम मिस्तरी नहीं माने और कहने लगे कि इतने में हम तुमारे पत्थर के गनेश बनाएंगे उतने में तो अपनी दिवार न चिन लेंगे बुडिया दुखी हो गई और बोली कि राम करे तुम्हारी दिवार ही टेड़ी हो जाए अब उनकी दिवार टेड़ी हो गई वो चिनते और दिवार को उठा देते करते करते शाम हो गई शाम को से ठाया उसने देखा आज तो कुछ भी नहीं किया तब वह पूछने लगा कि आज कुछ काम क्यों नहीं किया तब मिस्तरी कहने लगे कि हमने तो सारा दिन काम किया लेकिन एक बुढ़िया आई थी कह रही थी कि मेरा पत्थर का गनेश बना दो हमने नहीं बनाया तब उसने कहा कि तुम्हारी दिवार टेड़ी हो जाए अब हम जो भी दिवार बनाते वो टेड़ी हो जाती तब सेट बुढ़िया के पास गया और कहने लगा कि मैं तेरा सोने का गनेश बनवा कर दूँगा हमारी दिवार सीधी कर दो तब सेट ने बुढ़िया को सोने के गनेश जी बनवा कर दिये सेट की दिवार सीधी हो गई ये गनेश जी बगवान जैसे सेट की दिवार सीधी की रैसे सब की करना बोली एक जानन गनेश की जय हो अब सुनते हैं तुलसी माता की कहानी कार्तिक के महिने में सब कोई तुलसी माता को सीचने जाती सब कोई तो सीच के आ जाती पर एक बुढ़िया माई थी जो रोज बंदिर जाती विश्णु भगवान की पूजा करती तुलसी माता में जल जढ़ाती परिकर्बा करती और प्रार्थना करती हे तुलसी माता सतकी दाता मैं बिडवा सीचू तेरा तू कर निस्तारा मेरा तुलसी माता अडवा दे लडवा दे पितांबर की धोती दे मीठा मीठा ग्रास दे वैकुंट का वास दे चटकी की चाल दे और पठके की मौद दे चंदन का काट दे जालर की छनकार दे साएं का दाल भात का जिम्मन दे और ग्यारस का दिन दे तृष्ण का कांधा दे इतनी बाते कहकर बुडिया माता चली जाती बुडिया माई की बाते सुनकर तुलसी माता सूखने लगी एक दिन भगवान ने पूछा कि देवी तुम सूखती क्यो जा रही हो तब तुलसी माता बोली बगवान मेरे पन की पूछो मत तब बगवान हसकर कहने लगे कि मैं नहीं पूछोंगा तो कौन पूछेगा अब बताओ तुम क्यों सूखने लगी तब दुलसी माता ने कहा कि एक बुडिया माई आती है और रोजाना इतनी बात कहकर चली जाती है मैं और तो सब कुछ दे बुडिया माई को गिरता देखकर आसपास के लोग आये और बुडिया माई को उठाने लगे देखा तो बुडिया माई मर चुकी थी लेकिन कितनी भी कोशिश करे वे बुडिया माई को नहीं उठा पाए तब सब लोग आपस में चर्चा करने लगे कि हम तो सोचते थे भगवान एक बुड़े ब्रामन का वेश बना कर आए, पुर्सने लगे कि इतनी भीड क्यों जमा है, तब सब कहने लगे कि एक बुढियामाई मर गई है, बड़ी पापिन थी, किसी के उठाए नहीं उठ रही, तब भगवान कहने लगे कि मुझे देखने दो, तब सब लोग हसने लगे, कि ले हमने तो अपने मन की कर ले, जा तू भी कर ले, अब भगवान बुढियामाई के पास गए, और उसके कान में जाकर बोले, बुढियामाई, तू बिड़ला सीचे मेरा, मैं करू निस्तारा तेरा, ले बुढियामाई, अडवा ले, गडवा ले, पीतांब ले, और दालभात का जिम्मन ले, कृष्ण का कांधा ले, बस इतनी बात सुननी थी, कि बुढियामाई हलकी हो गई, और भगवान अपने कंदे पर उसे ले गए, बुढियामाई की मुक्ती हो गई, ये तुलसी माता, जैसे आपने बुढियामाई की मनोकामना पूरी की, जैसे उन्हें मुक्ती दी, ऐसे ही सब को देना, बोल ये तुलसी माता की जै हो, अब हम सुनेंगे कार्तिक की कहानी, एक सास बहु थी, सास कार्तिक नहाती थी, रोज बारे कोस जाती और बारे कोस आती, बहु कभी कार्तिक नहने कमन हुआ, तब उसने सास से कहा, कि मैं भी कार्थिक स्रान करना चाहती हूँ तो सास ने मना कर दिया बहु बिचारी बड़ी दुखी हुई लेकिन वो घर में ही कार्थिक नहाने लगी कथडिया में पानी डाल कर कह दी कि मन जंगा तो कठोती में गंगा बस उसकी प्रार्थना सुनकर गंगा जी वहीं आ जाती और बहु उसमें नहा लेती एक दिन की बात है सासु जी गंगा नहाने गई तो उनकी नत भे गई घर में बहु रहाई तो उसके कठड़े में आ गई उसने निकाल कर रख ली सास आई तो उदास होकर बैठ गई तब बहु ने पूछा कि सासु जी उदास क्यों बैठी हो तब सास कहने लगी कि आज तो बड़ा नुकसान हो गया मेरी नत गंगा में भे गई तब बहु ने नत निकाली और सास को देते हुए कहा कि लो सासु जी आपकी नत तो मेरे हाथ में आ गई तब सास ने पूछा कैसे आई तब बहु बोली कि तुम तो बारे कोस जाती हो बारे कोस आती हो गंगाजी नहाकर मैं तो घर में ही कठडिया में पानी डाल कर कह देती हूं कि मन चगा तो कठोती में गंगा अब मेरी प्रार्थना पर गंगाजी यहीं आ जाती है बस आज उसी में तुम्हारी नत भी बहते बहते आ गई तो मैंने उठा कर रख ली जैसे सास को आई किसी को भी न आई और जैसे बहु को आई सब को आई कहते सुनते हुंकारा भरते को अब सुनेंगे पत्वारी की कहाने एक बुढिया माई थी बुढिया माई के चार बेटे थे चार बहुएं थी बुढिया माई के पास चार भैसे थी आया कार्तिक का महिना तो बुढिया माई अपनी बहुएं से बोली कि मैं तो कार्तिक इसनान करने जा रही हूं तुम सभी एक-एक भैस ले लो एक मही में पात आऊंगी तो देखूंगी तुम मेंसे किसने सबसे ज़्यादा खी जमा किया है अब उसकी तीन बड़ी बहुए तो बड़ी चलाक थी लेकिन छोटी बहु बड़ी सीधी सादी थी उसे ना दूद बिलो ना आता था और ना घी निकालना आता था अब सासू बातो एक-एक भैस देकर कार्ति किसनान को चली गई तो तीरों देवरानी जेठानी आपस में योजना बनाने लगी कि अब देखते हैं ये क्या करेगी क्योंकि इसे तो ना दूद बिलो ना आता है और ना घी निकालना आता है अब सासू छोटी से ज़्यादा प्यार करती थी इसलिए वे तेनों उससे जलती थी अगले दिन सबसे छोटी बहु अपनी देठानियों से पूछने लगी कि कैसे दूद बिलों कैसे घी निकालू तो उसे किसी ने कुछ नहीं बताया अवे तो बड़ी बोली भाली थी बहुत दुखी हुई उसका रोज मंदिर जाने का नियम था वो घर का सारा काम करके मंदिर में गई तो देखने लगी कि वहाँ सभी ओड़ते पत्वारी की पूजा कर रही थी तो उसने पूछा क्या कर रही हो वे बोली कि कारति का महीना शुरू हो गया है इसलिए पत्वारी की पूजा कर रहे है उस दिन मंदिर में बहुत सारी संगत वी रुकी थी कार्ति किसनान करने के लिए तब बहु ने क्या किया सारा दूद दही ले जाकर तो संगत को पिला दिया और पत्वारी की पूजा करके घर आ गई अब वो रोज ऐसे ही करने लगी दूद दही बेकार होगा इसे तो अच्छा है कि कार्ति किस्नान करने वाले को ही पिला दू तो उसने सारा दूद दही तो कार्ति किस्नान करने वालों को पिला देती पत्वारी की पूजा करती और घर आ जाती करती करती पूरा महीना हो गया तीन बहुओं ने तो डिबा भर के घी जमा कर लिया अब छोटी बहु तो बिचारी बड़ी डर गई कि अब सासू जी आएंगी पूछेंगी घी कहा है मैं क्या कहूंगी तो वो तो पत्वारी के पास जाकर उदास होकर बैठ गई पत्वारी ने पूछा कि ऐसे उदास क्यों वैठी हो तब उसने कहा कि कल मेरे सासू जी आएंगी उन्होंने कहा था घी जमा करना मैंने तो कुछ भी नहीं किया अब क्या दूंगी तब पत्वारी माता बोली कि तो चार कंकर ले जा जाकर चार डिब्बों में डाल देना तेरा एक एक डिब्बा घी से भर जाएगा तो ऐसे तेरी चार डिब्बे हो जाएंगे अब वो वहां से चार कंकर उठा कर लाई और उसने चार डिब्बों में डाल दिये उसके चार डिब्बे घी के भर गए अगले दिन सासु जी आई और बोली कि लाओ दिखाओ किसने कितना घी जमा किया तो तीनों बहुएं जो बड़े वाली थी खुशी खुशी अपना अपना डिबा लेकर आई और सोचने लगी कि अब सास यसे इसको डाट पड़ेगी क्योंकि इसने तो कभी घी बिलो या ही नहीं घी निकाला ही नहीं जब छोड़ी का नंबर आया तब वो चार डिब लेकर आई तो सब कहने लगी कि तुमने तो कभी दूद नहीं जमाया कभी बिलोया नहीं तो इतना घी कहां से लाई तब उसने सारी बात बता दी कि मुझे तो घी बिलोना नहीं आता था मैंने पूछा तो मुझे किसी ने बताया नहीं तो मैं तो मंदिर जाती और कार्तिक इस्नान करने वालों की गीदूद से सेवा कर देती और पीपल पत्वारी की पूजा करती तो मुझे तो ये खी पत्वारी माता ने मेरी सेवा से खुशो कर दिया है। तब सब कहने लगी कि पत्थवारी माता की पूजा करने का, कार्तिक इसनान करने वालों की सेवा करने का इतना धरम फल होता है, तो अगले साल से हम सब भी कार्तिक नहाएंगे और पत्थवारी माता की पूजा करेंगे, बोली ये पत्थवारी माता की जै हो, अब सुनेंगे शनिवार की कहानी एक ब्रामन था उसका पाठ करने का नियम था पाठ करने जा रहा था रास्ते में शनिष्चर महराज मिले तो ब्रामन ने पूछा की कहा जा रहे हो तब शनिष्चर भगवान बोले की राजा के लगने जा रहा हूं ब्रामन ने सोचा की राजा के लगेगा स तो उसने सवा पहर की ओट ली वर नदी के किनारे जाकर बैठ गया सोचने लगा कि सवा पहर तो पूजा करने में ही बीत जाएगा आसन बिचा कर पाठ करने लगा ओम नवो भगवते वासू देवाए नमहा पांच बार कहके माला फेरने लगा नदी में दो मतीरे बहे जा रहे थे उसने निकाल कर अपने पास रख लिए साड़े साती के फेर से राजा की लड़कों के सिर बन गए एक आदमी ने देखा कि राजा की लड़के के सिर काटकी रखे हैं तो उसने ब्रामन से पूछा तो ब्रामन कहने लगा कि किसी से कहना मत, मुझे दशा लग रही है, उसी कारण ये माया फैली है उसने एक से कहा, दो से कहा, सारी नगरी में फैल गई राजा ने आदेश दिया कि ब्रामन को सूली पर चड़ा दो सोने की घड़वाई वो तूट गई, चांदी की घड़वाई वो भी तूट गई, तांबे की घड़वाई वो भी तूट गई, और लोहे की घड़वाई वो भी तूट गई, जो भी घड़वाते वो ही तूट जाती, इतने देर में उसका सवा पहर पूरा हो गया राजा की लड़के खेलते खेलते आ गए रानी ने देखा तो राजा से बोली कि महाराज ब्रामन तो सूली पे चड़ा दिया होगा हमें तो पाप लग गया अब हमारा पाप कैसे उतरेगा तब राजा ने जाकर देखा देखा तो ब्रामन पाठ कर रहा है अब ब्रामन कों सा ज्ञान विज्ञान जाने था वो कहने लगा कि ये सब मैंने नहीं किया मैं तो पाठ करने जा रहा था रास्ते में शनिष्चर महराज मिले तो मैंने पुछा कहा जा रहे हो तब उन्होंने कहा कि राजा के लगने जा रहा हूं मैंने सोचा राजा की लगेंगे सारी प्रजा दुखी होगी मैंने अपने लगा लिये तब शनिश्चर भगवान बोले कि साथ साल की ना ओटी जाए पास साल की ना ओटी जाए डाई साल की ना ओटी जाए सवा साल की ना ओटी जाए तो मैंने सवा पहर की ओट ली सवा पहर में ऐसे रंग दिखाए तो इनकी दश्चा कैसे उतरेगी सोने चांदी का दान तांबे लोहे का दान पितल का दान राजा तो कर लेगा गरीब कैसे करेगा तब ब्रामन कहने लगा कि गरीब तेल की पाली गुड की डली डकोत को दे दे साथ बार पीपल में जल चड़ा दे और कह दे कि शनी देव मोटा कभी न आवे टोटा शनी वार की घड़ी घड़ी ले सत्तर बला टले ऐसा साथ बार कह दे साथ बार जल चड़ा दे तो सारी बला टल जाए पोलो शनिच्चर भगवान की जैहो ये थी कार्तिक मास के पहले दिन की कहानिया अगर आपको कहानिया अच्छी लगी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप रोज ऐसी ही कहानिया सुनते रहें अरी कृष्णा राधी राधी